खलो दोस्तों आज हम फिर मिले हैं एक नई रेसिपी के साथ आज हम बनाने जा रहे हैं टेस्टी टेस्टी कुकिस जो की बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज हम यहाँ पर चार सामगरी से कुकिस बनाएंगे एक कप मलाई एक कप शक्कर आवशक्ता नुसार मेंदा और फ्राय करने के लिए घी मेंने यहाँ पर लिया हुआ तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले धीमी आज पर हम घी को गरम होने के लिए रग देंगे उतनी देर में हम एक कटोरी मलाई और एक कटोरी शक्कर शक्कर मेंने यहाँ पर साबुत ली है इन दोनों चीजों में हम जितना मेंदा डाल कर गूल सकते हैं उतना ही मेंदा अंदास से हम यहाँ पर लेंगे यहाँ पर लगबख तीन से चार टेबल स्पून मेंदा मेंने इसमें अंदास से ली है अब पहले हम इसमें आठा लगा कर देख लेते हैं हमें जो भी आठा गूलना है वो पूड़ी के आठे जितना सकत आठा लगा कर तैयार करना है जितना सकत आठा रहेगा उतना हमारे कुकिस अच्छे बनेगे हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है देखिए जितनी मलाई और शकर थी उसी में मैंने यहां मेंदा गुंद कर तैयार किया है देखिए ना सकत हमने यहां दिया है अब हम आठे को सेट होने के लिए बिल्कुल भी नहीं रखेंगे हम तुरंत ही इसके कुकिस बना कर तैयार करेंगे अब इसको में दो हिस्सों में लेकर इस आठे को सेट करूंगे आठे सेट हो चुका है अब पटे पर इसकी निक मोटी सी रोटी बना कर तैयार करते हैं हमारा थोड़ा सत्थ है इसलिए थोड़े से आसपास से जो किनोर है वो बेले टाइम थोड़े फट्टे हैं इसलिए हम उसको थोड़ा सा सेट करते रहेंगे हमें बहुत त्यान रखना है जो भी हम इसकी रोटी बना कर तैयार कर रहे हैं वह हमें बहुत पतली रोटी नहीं बनानी है हम रोटी को थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे अब देख लेते इतना मोटा हमने रोटी को रखा है अब इसके हम कुकिस टयार करेंगे अब अपने मंजा है आकार में इसको कट कर सकते हैं मेरे पास यहाँ कुकीज कटर है मैं इससे यहाँ पर कुकीज कटर नहीं है तो आप किसी भी डिपपी का डगकर इस्तेमाल करके कुकीज बना सकते हैं अब यहाँ पर एक कुकी में आपको बना कर बताऊंगी देखिए इस तरह से हमें सारे कुकीज बना कर तयार करने हैं यह सारे कुकीज मैंने तयार कर लिये हैं अब हम इसको बहुत ही दीमी आज पर फ्राइ करने के लिए कड़ाई में डालेंगे बहुत ही दीमी आज में हमने इसको डाले है और पूरे समय तक हम इसको दीमी ही आज में फ्राइ करने हैं थोड़े समय के बाद नीचे से हमारे जो कुकीज है वो हल्के-ल्की गुलाबी होने लगे हैं अब हम उनको पलट देंगे सारे जो कुकीज हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हम कुकीज को गुलाबी होने तक फ्राइ करेंगे देखिए सारे कुकीज अच्छे से गुलाबी हो चुके हैं अब हम उनको एक पलेट में निकाल लेगे इसी तरह से हमने सारे कुकीज बनाकर तयार करने हैं देखिए कितने बढ़िया कुकीज हमारे तयार हो चुके हैं बहुत ही खस्ता और जालीदार कुकीज बनकर तयार हैं बहुती आसान सी विधी में और कम चीजों में हमने हैं कुकीज बनाकर तयार की है और इतने टेस्टी यहां कुकीज खाने के लिए होते हैं कि आप जब चाहे जब बनाकर खाना पसंद करेंगी आपको मेरी रेसिप यदि अच्छी लगी हो तो करप है उसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो जरू जरू कीजिए धन्यवाद झाल